प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री जराम ठाकुर ने आरोप लगाया कि कॉंग्रेस सरकार आदर्श आचार सहिता का लंगन कर रही है। कॉंग्रेस चुनाफ की समय प्रदेश के लोगों के साथ धूका करके जन समर्थन हासिल करना चाहती है। इसलिए चुनाफ आते ही वो बड़ी बड़ी बातें और घूचनाए करती हैं। कारवाय की हाना कि अभी हमने इस संदर में शकायत की ही नहीं थी। लेकिन सरकार को जब अच्छी तरह से मालूम है कि उनमें से कुछ अधिकारी सेक्रेटरी जी एडी के साथ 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 में सेक्रेटरी खूम वो मुख्यमंत्रिकारले का भी काम देख रहे हैं। कि मुद्रिक साथ है टेस्ट हैं और इस संदर में ये पहले ही हो जाना चाहिए था लेकिन नहीं किया सरकार ने और सरकार ने नहीं किया तो चुनाब आयोग ने उसका सुन्यान लेकर कि उनके उनके पर कारिवाई की है और मैंसमतर यूची कारिवाई है और कॉंग्रेस की सरक हिमाचर प्रदेश में चुनाब प्रवावित ना करें इस संदर में हम भी चुनाब आयोग में आने बार समय में हर बात को ले करके जो भी इस तरह के मुद्दे आएंगे उन पर बात करेंगे फिलहाल हमने सिर्फ एक कंप्लेंट की है जो पंदरा सो रपे महिलाओं को देने क लोग सभा के चुनाब देने की कोशिश कर रहे हैं ना तब मिले पर नहीं अब मिलेंगे इस बात को लेकर करके मैं बड़ा साब करना चाहरा हूँ और हमने चुनावायूग से इस बात के लिए आगरा किया है यह violation है model code of conduct की और इसका संग्यान लेते हुए तुरंत जो है इसको बंग करना चाहिए